दोस्तों, इस वीडियो में हम एक बहुत ही ज़्यादा अहम टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करेंगे जिसका नाम है term insurance. अब ये इंश्योरेंस आज की डेट में इतना ज़रूरी है, मैं कहता हूं कि इसे भारत के हर परिवार के जो भी ऐसे व्यक्ति है ना, जो जिसके ऊपर पूरा का पूरा परिवार डिपेंडेंट है, उसे ये इंश्योरेंस लेना ही लेना चाहिए। अब एक तरह से ये बात हम अगर आसान भाषा में समझें कि term insurance क्या है, तो मान के चलो कि कोई भी व्यक्ति है जिसकी उम्र मान लो तीस साल है, वो कहता है कि जब तक मैं सत्तर साल का नहीं हो जाता, यानी अगले चालीस साल तक, मान मान के चलो कि वो सत्तर साल तक का ही एक तरह से कवर लेता है। वो कहता है कि अगर इस एज के दौरान कभी भी मेरे को कुछ हो गया तो मेरे परिवार को एक करोड़, दो करोड़, जितने का भी वो कवर लेना चाहता है, ये पैसा उसके परिवार को दे दिया जाए। इसके बदले में ये जो व्यक्ति है ये कहेगा मैं कंपनी को हर महीने एक हज़ार, डेढ़ हज़ार जो भी इसका प्रीमियम बनेगा वो मैं देता रहूंगा। साधारण भाषा में term insurance का सिंपल सा मतलब बस ये है। लेकिन आज की डेट में इतनी सारी कंपनीज आ गई हैं, कंपनीज ने ना इसका गुड़ गोबर कर दिया। कोई कंपनी कहती है कि हम ना रिटर्न ऑफ प्रीमियम दे देंगे, ठीक है। अब ये काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये रिटर्न ऑफ प्रीमियम लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। कुछ कंपनीज ये कहती हैं कि मान लो भाई अगर ये बंदा सत्तर साल के बीच में इसको कुछ हो गया तो हम इसके परिवार को, मान लो इसने एक करोड़ का कवर लिया तो एक करोड़ तो दे देंगे, लेकिन अगर सत्तर साल तक ये जिंदा रह गया ना तो हम इसको वापस से डेढ़ करोड़ रुपए दे देंगे। मतलब एक तरह से आप ये कह के चलो कि सर्वाइवल बेनिफिट आ गया। अब ये देखेंगे कि ये सर्वाइवल बेनिफिट्स लेने चाहिए या नहीं लेने चाहिए। तो ऐसे ना बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिस वजह से ये term insurance अलग अलग कंपनीज ने इतना कॉम्प्लिकेटेड बना दिया। तो ये देखेंगे कि term insurance हमें कौन से वाला लेना चाहिए। अच्छा, अब मैं इस टॉपिक को स्टार्ट करूँ ना, बिल्कुल आसान भाषा से स्टार्ट करेंगे, लेकिन मैं एक ना अपने बैंकिंग एक्सपीरियंस से आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ। जब कोविड आया था ना, कोविड से पहले एक तरह से मैं अपना एक्चुअल रियल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। बैंक में ना हम मजाक बनाते थे, जो लोग एक तरह से ये इंश्योरेंस डिपार्टमेंट के जो एम्प्लॉयज़ होते थे ना उनका, ये इंश्योरेंस एम्प्लॉयज़ जो होते थे ना डिपार्टमेंट के, ये मान के चलो कि ब्रांच में कोई कस्टमर आ गया, उसने पूछ लिया बाई चांस कि इंश्योरेंस का ऐसा वैसा लेना है। उस टाइम पे बैंकों के लिए भी ये इंश्योरेंस बेचना इतना मुश्किल होता था। तो एक ना ब्रांच के अंदर अरोड़ा जी होते थे, वो बोलते थे कोई भी मान लो आगे जी Term Plan लेना है, तो वो बोलते थे, मतलब कस्टमर को कन्विंस करने के लिए वो बोलते थे कि भाई साहब दीवार पे टंगी फोटो को भी लोग तभी याद करते हैं जब वो पीछे पैसा छोड़ के जाते हैं। तो ऐसी ऐसी कहावतें मारते थे। फिर बाद में काफ़ी हम आपस में बैठ के भी मजाक करते थे कि क्या यार कस्टमर को एक तरह से आप पागल बनाते हो, तो यही वर्ड्स यूज होते थे। अच्छा, ब्रांच के अंदर भी कभी ब्रांच मैनेजर ने एक तरह से वो कर लिया कि भाई आ, मीटिंग कर ली, भाई कितने term insurance हुए हैं इस महीने में, तो मजाक उठता था कि अरोड़ा जी खाता तो खोल दो, ब्रांच को एक्टिव तो कर दो कि पूरा महीना होने वाला है, एक भी Term Plan या फिर कोई हेल्थ इंश्योरेंस तक भी एक तरह से बड़ा मुश्किल होता था। लेकिन कोविड के बाद हमने देखा कि सिचुएशंस कैसे बदल गई। मतलब आप ये पकड़ के चलो, आज कभी बैंक की कोई मीटिंग होती है ना कि इंश्योरेंस का क्या ट्रैक रिकॉर्ड है, कितने हेल्थ इंश्योरेंस बिके, कितने Term Plan बिके, तो ये नहीं होता कि आपको कस्टमर को बेचो। आज ये होता है कि इतनी ज़रूरी चीज़ भी आप नहीं बेच पा रहे हो। ये एक्चुअल बात मैं आपको बता रहा हूं कि जो बैंक के अंदर ये डिफरेंस मैंने देखा है कोविड नाइनटीन से पहले सच में ऐसे बात होती थी कि एक तरह से कोई बैंक का एम्प्लॉय भी होता था कि चिपकाना है चिपकाना है, लेकिन आज लोगों को पता है कि ज़िंदगी के अंदर एक हेल्थ इंश्योरेंस और एक Term Plan, ये दो चीज़ें बहुत बेसिक हैं, ये आपके पास होनी ही चाहिए। तो आज बैंकों के अंदर एम्प्लॉयज़ भी आपस में इसका डिस्कशन कुछ ऐसे करते हैं कि यार मतलब मान के चलो कि मेरा बॉस है और मैं इंश्योरेंस डिपार्टमेंट में हूँ, तो मेरा बॉस मेरे को ये नहीं कहेगा कि चिपकाना है, वो ये कहेगा यार इतने काम की चीज़ भी आप नहीं सेल आउट कर पा रहे हो। तो ये बहुत फर्क आया, बैंकों के अंदर भी फर्क आया, ठीक है जी। तो मैंने बस एक एग्जाम्पल के तौर पर आपको इसकी अहमियत बताई है कि क्यों ज़रूरी है। अब term insurance की अगर हम बात करें तो बिल्कुल साधारण भाषा से समझना शुरू करते हैं। जैसे मान के चलो मैंने आपको एक एग्जांपल बताया कि कोई व्यक्ति है, जैसे हम एग्जांपल लेंगे कि कोई उनतीस साल का व्यक्ति है, ये कहता है कि मेरे को जब तक मैं सत्तर साल का नहीं हो जाता तो मैं अपने लिए एक term insurance लेना चाहता हूँ, ठीक है। ये कहता है कि मैं एक करोड़ रुपए का term insurance लेना चाहता हूँ कि मीन वाइल भाई इसकी मैं हर महीने मान के चलो लगभग लगभग एक हज़ार रुपये के आसपास इसका प्रीमियम बनेगा। ये एक हज़ार रुपये मैं हर महीने कंपनी को देता रहूँगा। कब तक देता रहूँगा? जब तक मैं सत्तर साल का नहीं हो जाता, ठीक है जी। जैसे ही मैं सत्तर साल का होऊंगा या मान के चलो इन बिटवीन इसको कहीं पर भी कुछ भी हो जाता है तो कंपनी इसके घर वालों को एक करोड़ रुपए दे देगी। लेकिन अगर इसको सत्तर साल तक कुछ भी नहीं होता तो बस बात खत्म, जो आपने हर महीने एक एक हजार रुपए भरे थे वो भी पैसा खत्म। तो ये होता है सिंपल सा term insurance, और एक्चुअल में हमें यही वाला term insurance लेना चाहिए। इसके अंदर जो इतनी सारी एक तरह से कह सकते हैं ना कि भसड़ जो कंपनीज ने फैला दी है उसके अभी पहले उसको समझेंगे, लेकिन बस मैं आपको ये बता रहा हूं स्टार्टिंग में ही कि यही वाला हमें term insurance लेना है कि जहां मेरा एक तरह से एक बात सोचो, जब सत्तर साल का मैं हो गया, मुझे कुछ भी नहीं हुआ, तो जो मैंने प्रीमियम भरे हैं वो वेस्ट हो गए, तो बहुत अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर इन बिटवीन जिसने पॉलिसी ली है उसको कुछ हो जाता तो उसके परिवार को एक करोड़ मिलता। अब एक सवाल ये आता है कि आज कोई व्यक्ति उनतीस साल का है जी, ठीक है, तो इसको term insurance कब तक लेना चाहिए? क्या सत्तर साल की उम्र तक लेना चाहिए, क्या साठ साल तक की उम्र के लिए लेना चाहिए? कुछ कुछ तो ऐसे आएंगे कि वो बोलते हैं कि निन्यानवे साल की उम्र तक के लिए भी आप अपने अपने आप को सिक्योर कर सकते हो। अब सबको पता है कि एक दिन तो सबने जाना है, भाई बंदा सोचता है कि चल यार, बड़ा लालच आ जाता है ना मन में, वो सोचता है कि यार मैं अठानवे साल का हो गया और मान के चलो तब टपक गया, तब भी तो परिवार को एक करोड़ मिल जाएगा, मरना तो सबने ही है। लेकिन भाई साहब जब आप निन्यानवे साल के लिए term insurance लोगे तो आपका प्रीमियम भी तो बढ़ा दिया जाएगा ना। अच्छा क्या है? अच्छा ये है कि आप पहले तो ये देखो, अब हर किसी के लिए अलग अलग हो सकता है। हो सकता है किसी की शादी चालीस साल में हुई हो, ठीक है जी, अब मान के चलो कोई उनतीस साल का है, किसी की शादी ही चालीस साल में जाके हुई है, अब उसके बच्चे पच्चीस साल के जब होंगे तभी ना स्टेबल होंगे, तो चालीस और बीस तो एक तरह से पकड़ के चलो पैंसठ साल, तो इसको पैंसठ साल के लिए तो कम से कम चाहिए ही चाहिए। अब एक तरफ कोई ऐसा व्यक्ति है जो पच्चीस साल में ही शादी करके बैठा है, यानी मोटी बात यह है कि term insurance हमें तब तक लेना है जब तक हमारे ऊपर कोई ना कोई डिपेंडेंट है। जिस दिन मेरे ऊपर कोई डिपेंडेंट ही नहीं रहेगा, मान के चलो मेरा बच्चा खुद कमाने लग गया, उसके बाद मेरे को कुछ हो भी गया तो क्या फर्क पड़ता है, परिवार का कोई रोजी रोटी थोड़ी रुक जाएगी, परिवार तो चल ही रहा है। term insurance हमें सिर्फ इसलिए लेना है कि भाई मान के चलो अकेला मैं कमा रहा हूं तो मेरे ऊपर मेरा परिवार डिपेंडेंट है। अगर मैं मैं ये सोचूं कि मेरे को कुछ हो गया तो मेरे परिवार का क्या होगा, अगर मान के चलो कि मैं ऐसी एज में ही पहुंच गया जहां मेरे रहने ना रहने से परिवार को घंटा नहीं फर्क पड़ता, तो उस टाइम पे मेरे को क्या दिक्कत है। तो ऐसे लिए आप मान के चलो कि पैंसठ साल या ज़्यादा से ज़्यादा सत्तर साल, इससे ज़्यादा आपको term insurance लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। बाकी मैं आपको आगे एग्जाम्पल के साथ भी समझाऊंगा कि term insurance में फिर कितने कितने प्रीमियम्स बढ़ते चले जाते हैं, ठीक है जी।
एक आता है कि एज एलिजिबिलिटी, क्या एक साल का, एक साल का बच्चा भी अपने लिए Term Plan ले सकता है क्या? नहीं ले सकता। इसकी मिनिमम एज 18 साल है और ज़्यादा से ज़्यादा आप पैंसठ साल के जब तक हो जाएंगे तब तक ही आप Term Plan अपने लिए ले सकते हैं। लेकिन जितना जल्दी आप अपने लिए Term Plan ले लेंगे ना, उतना आपके लिए फ़ायदा है। क्यों? क्योंकि इसके प्रीमियम मान के चलो आज आप बहुत अर्ली एज में हो, सात सौ रुपये ही आपका प्रीमियम सेट हो गया, तो आप सत्तर साल तक के लिए ले रहे हो तो आपका प्रीमियम हमेशा ही सात सौ रुपये रहेगा, ना सात सौ एक होएगा ना छः सौ नब्बे होएगा। तो ये चीज़ बहुत अच्छी है, जितनी कम उम्र है उतना ही कम प्रीमियम लग जाएगा और आगे जब तक के लिए भी आप Term Plan लोगे आपका प्रीमियम सेम रहेगा। ठीक है जी। अच्छा, एक ना कंपनीज ऑक्यूपेशन एलिजिबिलिटी भी चेक करती है कि मान के चलो आप किस प्रोफेशन में हो, पता लगे कि आप ऐसी फैक्ट्री में काम कर रहे हो जहां केमिकल वगैरह बनाया जाता है, ब्लास्ट व्लास्ट का खतरा है, या फिर मान लो आप अंडरग्राउंड माइंस में काम कर रहे हो, तो ऐसे केसेस में आपका ऑक्यूपेशन भी देखा जाता है। ठीक है, ये भी देखा जाता है इवन कि कुछ कुछ कंपनीज की आपकी क्वालिफिकेशंस क्या क्या हैं। तो ये सब कुछ देखते हुए कंपनी आपको देती है कि कई बार आप ऐसी रिस्की जॉब्स में होते हो तो कई बार कंपनीज रिजेक्ट भी कर देती हैं। तो अपने प्रोफेशन को या जो भी सारी चीजें हैं उसको ऑनेस्टली आपको बताना है जिस भी कंपनी से आप Term Plan लो। ठीक है, बाकी जो अहम अहम चीजें हैं सारी डिस्कस करेंगे, लेकिन एक बहुत ही अहम चीज ये आ जाती है कि भैया बेस्ट कंपनी क्या है। ये तो चलो समझ आ गया कि Term Plan बेसिक सी बात है कि चलो कोई तीस साल का है, वो कहता है कि जी मैं सत्तर साल का जब तक हो जाऊं तब तक मैं अपने लिए Term Plan लेना चाहता हूं कि बीच में मेरे को कुछ हो जाए तो मेरा परिवार सुरक्षित रहे, ये चीज सबको अच्छी पता है। लेकिन बात आती है कि एक कंफ्यूजन ये भी बहुत ज्यादा है कि कंपनी कौन सी बेस्ट है, भाई मैं किससे Term Plan परचेज करूं। हर कंपनी कह रही है हमारा सस्ता है, हमारा सस्ता है, हमसे ले लो, हम ये दे रहे हैं वो दे रहे हैं। बेस्ट कंपनी क्या है? देखो सबसे पहले तो आप अपने दिमाग में सोचो। अब यहाँ पे अलग अलग लोग कहेंगे कि आप जो है क्लेम सेटलमेंट रेशियो देख लो, अमाउंट सेटलमेंट रेशियो देख लो, लेकिन इनसे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये हर कंपनी आज की डेट में अपनी सॉलिड लेकर चल रही है claim settlement ratio, amount settlement ratio. देखो सबसे पहले और सबसे जरूरी चीज ये है कि आप उसकी ब्रांड वैल्यू को चेक करो। जैसे उदाहरण के तौर पर आप समझो कि आपके आसपास चार पांच अच्छी अच्छी कंपनी, अच्छे अच्छे बैंक्स या जो भी आप समझ गए होगे कि कौन सी वो कंपनीज हैं जिस पे आपको ट्रस्ट है। यार मैं आज किसी चलती फिरती कंपनी से ये सोच के Term Plan ले लूं कि सस्ता मिल रहा है, यार मेरे को खुद ही उस पर ट्रस्ट ना हो कि दस साल के बाद वो रहेगी भी कि नहीं रहेगी कंपनी। जब कंपनी ही नहीं रहेगी तो मेरे परिवार को कौन मेरे को आ, मैंने जो प्रीमियम भरे हैं उसके बदले में अगर मेरे को कल को कुछ हो गया तो पैसा देने वाला है। तो पहले तो ब्रांड वैल्यू सबसे ज्यादा जरूरी है। पता लगे कंपनी का क्लेम सेटलमेंट रेशो हम कह रहे हैं जी 99.9% है, तो यार मैं इससे ले लूं, और कंपनी का कोई ब्रांड वैल्यू ही नहीं है, कंपनी कल को क्लेम रिजेक्ट कर दे या कुछ भी कर दे, तो आपको सबसे पहले ये देखना है, सबसे जरूरी चीज यही है कि ब्रांड वैल्यू कौन सी है। अब एक चीज ये आ गई, चलो ब्रांड वैल्यू क्या है। एक चीज आप ये देख सकते हो कि एसेट अंडर मैनेजमेंट उसके पास कितना है, कि कितना फंड वो लोगों का मैनेज कर रही है। जितना ज्यादा एसेट अंडर मैनेजमेंट होगा उतनी वो कंपनी अच्छी है। लेकिन एक चीज ये आ गई कि चलो मैंने आपको कह दिया ब्रांड वैल्यू चेक करो। अब आपके मन में एक सवाल आएगा कि सर फिर तो मेरे दिमाग में कम से कम भी पांच छह अच्छे अच्छे ब्रांड्स आ गए, इन पांच छह ब्रांड्स में से कौन सा वाला ब्रांड ज्यादा अच्छा है। देखो इसके लिए फिर आपके एक बेस्ट अल्टरनेट बताता हूं। ये पांच छह ब्रांड आ गए ना, ये पांच छह आपको पता है कि ये अच्छे हैं।
इसके लिए अब इन पाँच छः जो अच्छे अच्छे ब्रांड्स है इसमें आपके लिए कौन सा अच्छा है, उसके लिए बेस्ट ये है कि सिंपली आपको ना पॉलिसी बाजार पे जाना है, ठीक है। आज की डेट में सबसे सॉलिड यही जगह है जहां पे जाके आप हर चीज को कंपेयर कर सकते हो आसानी से, कि एक बहुत बेहतरीन प्लेटफॉर्म मैं इसे कहूंगा। अब पॉलिसी बाजार का जो लिंक है वो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। उस लिंक पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ अपना नाम एंटर करना है, डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है, उसके बाद अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है, उसके बाद नीचे सिंपली आपको व्यू फुल कोड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर नेक्स्ट पेज पे ही आपसे आपकी बेसिक एजुकेशन क्वालिफिकेशन पूछेगा, वो आपको सेलेक्ट करनी है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पे आपको अपनी एनुअल इनकम सेलेक्ट करनी है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर हम पॉलिसी बाजार के Term Plan वाले मेन पेज पर एंटर हो जाएंगे। अब यहाँ पर टॉप पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है कंपेयर का। जैसे मान लो मेरे को बहुत अच्छी अच्छी ये लगती है कि आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल बहुत अच्छी कंपनी है, एचडीएफसी लाइट मेरे को लगता है बहुत अच्छी कंपनी है, टाटा एआईए मेरे को लगता है बहुत अच्छी कंपनी है, तो मैं इन तीनों को सेलेक्ट कर लूंगा। देखो यहाँ पे मैं आसानी के साथ इन तीनों कंपनीज को कंपेयर कर सकता हूँ। यहाँ पे मैं देख सकता हूँ किसका कितना प्रीमियम बैठेगा, यहाँ इसको एक एक चीज मैं यहाँ पे देख सकता हूँ। और अच्छी बात पता है क्या है पॉलिसी बाजार की, अगर आप यहाँ से Term Plan परचेज करोगे ना तो नॉर्मल जैसे अगर मैं लोग कहीं से भी परचेज कर रहे हो तो उससे दस परसेंट तक का आपको डिस्काउंट पॉलिसी बाजार पे मिल जाएगा। इसके अलावा Term Plan लेने का सबसे अच्छा फायदा पता है क्या है, यहाँ पे आपको ना सेक्शन एटी सी के तहत डेढ़ लाख रुपए तक की टैक्स रिबेट भी मिल जाती है। और यहीं पॉलिसी बाजार की अगर हम बात करें ना तो यहाँ पे जो है एक करोड़ तक का term insurance चार सौ तिहत्तर रुपए पर महीने से स्टार्ट हो जाता है। यानी वही बात है, जितनी जल्दी जितनी कम उम्र में आप अपने लिए Term Plan ले लोगे उतना आपके लिए अच्छा है। बाकी जो पॉलिसी बाजार है यहाँ पे आपको twenty four into seven claim assistance मिल जाता है, चाहे रात को दो बजे किसी को क्लेम लेना हो ना तो उसको भी एक तरह से ट्वेंटी फोर इंटू सेवन की फैसिलिटी अवेलेबल है, क्योंकि यहाँ पे आपको एक हमेशा डेडिकेटेड रिलेशनशिप मैनेजर मिला रहेगा। अब वापस लौटते हैं टॉपिक पे। अब एक चीज़ ये आती है, काफ़ी लोग कहते हैं कि मेरे को कौन कौन सी, मान लो आप आज अपने लिए Term Plan ले रहे हो, ठीक है, तो आपका एक मेडिकल चेकअप होगा, वो टेली मेडिकल से भी हो जाता है। तो अब लोग कहेंगे कि मेरे को कौन कौन सी डिजीज़ इसके अंदर डिस्क्लोज करनी ज़रूरी है, तो मैं ये कहता हूँ कि इसके अंदर आप छोटी से छोटी चीज़, जो भी अगर आपको पाँच साल दस साल पहले भी अगर कोई हल्की फुल्की डिजीज़ भी रही है कि छोटे मोटे हॉस्पिटलाइजेशन में भी अगर आप एडमिट हुए ना, हर चीज़ आपको उस बंदे को बतानी है। आगे उसका डिसीजन है कि उसको वो उस डिजीज़ को वो हवा में ले लेता है या उसे कंसीडर करता है, लेकिन आपको अपनी तरफ से कुछ भी नहीं छुपाना। एक चीज़ और काफ़ी लोगों का सवाल आता है कि जी जब मैं पॉलिसी परचेज करने जाऊं, मान के चलो उस टाइम मैं बिल्कुल ही एकदम गऊ आदमी हूँ कि भाई मैं ना तो सिगरेट पीता हूँ ना ही मैं अल्कोहल कंज्यूम करता हूँ, लेकिन मान के चलो पॉलिसी ले ली, उसके दो साल के बाद कोई बंदा सिगरेट भी पीने लग गया, कोई बंदा अल्कोहल भी कंज्यूम करने लग गया, तो ऐसे केस में क्या होगा? तो ऐसे केस में कुछ नहीं होगा। आपको पॉलिसी जिससे भी कंपनी से लिया ना उसके कस्टमर केयर को कॉल करके ये सारी की सारी चीज़ें आपको डिस्क्लोज करनी है कि अब मैं अल्कोहल भी कंज्यूम करने लग गया हूँ। तो let him decide कि वो आपका प्रीमियम कितना बढ़ाता है। मान लो आपने एक हज़ार रुपये में लिया और आप उसके बाद अल्कोहल कंज्यूम करते हो, तो कंपनी को करने दो ना बारह सौ रुपये। अगर आप छुपा रहे हो कि आप अल्कोहल कंज्यूम कर रहे हो, कल को कुछ हो जाता है तो उस time company if and but लगा करके आपका क्लेम रिजेक्ट कर देगी। तो आपको हमेशा ऑनेस्ट रखना है, एक तरह से ऑनेस्ट रहना है, कुछ भी कंपनी से छुपाने की जरूरत नहीं है, ठीक है जी। अच्छा, एक सवाल आता है, कि किस एज ग्रुप का बंदा कितनी मैक्सिमम अपने लिए टर्म Term plan का कवरेज चूज कर सकता है, ठीक है। जैसे मान के चलो कोई साल भर में दस लाख रुपए कमाता है और उसकी उम्र अठारह से पैंतीस साल के बीच बीच में है, तो ये ज़्यादा से ज़्यादा इसका पच्चीस गुना, पच्चीस टाइम्स जो है अपने लिए कवर ले सकता है, यानी ज़्यादा से ज़्यादा ढाई करोड़ का अपने लिए कवर ले सकता है। तो ऐसी ये अलग अलग एज ग्रुप्स मैंने यहाँ पे लिख दिए। लेना कितना चाहिए, वैसे देखो पंद्रह गुना सफिशिएंट होता है, कई लोग बीस गुना कह देते हैं, तो पंद्रह से बीस गुना तक आप अपने लिए ज़्यादा से ज़्यादा एक तरह से जितनी आपकी एनुअल सैलरी है उसका पंद्रह से बीस गुना कर लो, उतना आप अपने लिए Term plan का कवरेज चूज कर सकते हो। अच्छा जी, एक बहुत बड़ी दिक्कत ये है, आईटीआर बहुत ज़रूरी है। अब काफ़ी लोग भारत में आईटीआर नहीं भरते। मान के चलो कि कोई दुकान है, दुकान सारा बिजनेस कैश पे चल रहा है, बहुत अच्छा पैसा चल रहा है, लेकिन आईटीआर नहीं भरते हैं। बहुत लोग हैं ऐसे भारत में। लेकिन ये अगर आपको Term plan चाहिए तो तीन साल की, थ्री इयर्स की कम से कम आपके पास आईटीआर होना जरूरी है। अब ये ना आईटीआर का चक्कर है ना, तभी लोग गारंटीड रिटर्न्स की तरफ भागते हैं, है ना, जहां पे क्या होता है कि इन्वेस्टमेंट प्लस इंश्योरेंस मिक्स कर देते हैं खिचड़ी को एक तरह से, समझ गए आप बात को। वही बात है, दाल के अंदर अगर केले डाल दोगे तो क्या ही बनेगा, गंद बनेगा ना। तो वही चीज़ है कि ये फिर गारंटीड रिटर्न, भाई मैं अपना इन्वेस्टमेंट अलग करूंगा, इंश्योरेंस मैं अपने आप अलग खरीदूंगा, ये मिक्स करने का क्या लॉजिक है। लेकिन मैंने जहां तक ऑब्जर्व किया ना, ये लोग तभी इधर भागते हैं क्योंकि काफ़ी लोगों के पास आईटीआर नहीं है। अब आईटीआर है नहीं, Term plan मिलता नहीं है, Term plan मिलता नहीं है तो लोग इधर की तरफ भागते हैं। अब जब इधर की तरफ भागेंगे तो अपना ये एंजॉय कर रहे हैं, इसमें कुछ रिटर्न ना मिलते, ना ही कवरेज मिलता कुछ अच्छा। चलो अब यहाँ पे एक एक करके डिस्कस करते हैं कि क्या क्या चीज़ें आ गई हैं मार्केट के अंदर जिस वजह से काफ़ी लोग परेशान हो जाते हैं। देखो सबसे पहला है रिटर्न ऑफ प्रीमियम, या मैंने प्रॉपर एग्जांपल के साथ आपको समझाऊंगा। रिटर्न ऑफ प्रीमियम क्या बोलता है, देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, मान के चलो अब हर एक एग्जांपल हम यही ले रहे हैं कि जिसने लिया है उसकी एज उनतीस साल है, वो कवरेज ले रहा है कि जब तक मैं पैंसठ साल का हूँगा तब तक वो कवरेज ले रहा है, एक करोड़ रुपए का कवरेज ले रहा है, ठीक है जी। ये कहता है मैं हर महीने अपनी प्रीमियम भरूंगा, कितना प्रीमियम बनेगा, ग्यारह सौ इक्यासी रुपये का बनेगा, ठीक है जी। कंपनी कहती है कि आप एक काम करो, ग्यारह सौ इक्यासी मत दो, आप हमारे को ना तेईस सौ अट्ठावन रुपये दो, यानी ऑलमोस्ट डबल ही दो, ठीक है। इसमें हम क्या करेंगे कि अगर आपको कुछ हो गया तब परिवार को एक करोड़ तो देंगे ही देंगे, लेकिन मान लो आप पैंसठ साल तक अगर सर्वाइव कर गए तो आपने ये जो एक्स्ट्रा पैसा हमें दिया ना डबल करके, देखो ये कितना तेईस सौ अट्ठावन मांग रहा है, ये ग्यारह सौ इक्यासी में से माइनस किया, यानी हर महीने जो आप ग्यारह सौ सतहत्तर रुपये हमें एक्स्ट्रा दे रहे हो, ये टोटल ये छत्तीस साल हो गए ना बीच में, तो ये छत्तीस साल में टोटल 10.23 लाख रुपए आपने इसको एक्स्ट्रा दे दिए। तो ये बोलते हैं कि अगर आप पैंसठ साल के जब हो जाओगे और अगर आप सर्वाइव कर गए तो ये दस लाख तेईस हज़ार रुपये हम आपको एज इट इज़ वापस दे देंगे, रिटर्न ऑफ प्रीमियम कर देंगे। अरे भाई घोचू, मैं ये आपसे क्यों लूँ, मैं इससे बढ़िया ये जो एक्स्ट्रा ग्यारह सौ सतहत्तर रुपये हैं मैं इसको म्यूचुअल फंड में ही डाल दूंगा। म्यूचुअल फंड में अगर मैं बारह परसेंट का भी रिटर्न एज्यूम करूँ, छत्तीस सालों के लिए अगर मैं डालता हूँ, जो मैं इस भाई साहब को दूंगा कंपनी वालों को, तो इससे बढ़िया तो मैं यहाँ पर छियासी लाख रुपये का रिटर्न ले लूंगा यार, छियासी लाख रुपया मेरा बन जाएगा, मैं आपसे ग्यारह दस लाख तेईस हज़ार रुपये क्यों लूँ। तो ये ऐसे जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं ना, इस पर आपको काटा मारना है। और ये जो प्रॉपर Term plan है साधारण वाला, वो सिर्फ आपको लेना है, किसी भी झमेले में आपको नहीं पड़ना। ऐसे ही यहाँ पे देखो, इसको वो क्या बोलते हैं, सर्वाइवल बेनिफिट बोलते हैं। अब ये देखो वही केस मैं ले रहा हूँ कि नॉर्मल मैंने वो लिया एक करोड़ का, तो मेरे को जैसे वही चीज़ों को उनतीस साल मेरी उम्र है, मैं कहता हूँ कि जी मैं जब पैंसठ साल का हूँ तब तक मेरे को लेना है, ठीक है, एक करोड़ का। तो नॉर्मल हमारा वही ग्यारह सौ इक्यासी प्रीमियम बन रहा था, लेकिन ये कहते हैं कि नहीं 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 ग्यारह सौ इक्यासी नहीं, आप छिहत्तर सौ चौरानवे रुपये का हमें प्रीमियम दो। ठीक है जी, कोई बात नहीं, आप ये एक्स्ट्रा छिहत्तर सौ चौरानवे माइनस ग्यारह सौ इक्यासी एक्स्ट्रा पैंसठ सौ तेरह रुपये हर महीने हमें दो। क्यों दो? ये कहते हैं कि अगर मान लो बीच में कुछ हो गया तो एक करोड़ दे ही देंगे, लेकिन अगर पैंसठ साल तक कुछ भी नहीं होता तो हम आपको जो है सर्वाइवल बेनिफिट पे इस पॉइंट पे 1.22 करोड़ रुपीस दे देंगे। अरे भाई मैं क्यों आपको दूं पैसा, मैं यार नॉर्मल यही वाला ही प्लान चलाऊंगा, मैं यहाँ पैंसठ सौ तेरह रुपये खुद इन्वेस्ट कर लूंगा म्यूचुअल फंड में। वही बात है कि बारह परसेंट का अगर रिटर्न भी एज्यूम करता हूँ तो मेरा पैसा चार करोड़ सतहत्तर लाख रुपये बन जाएगा यहाँ पे, चार करोड़ सतहत्तर लाख रुपये। तो मैं आपसे एक पॉइंट दो दो करोड़ रुपए क्यों लूं यार? आप मेरे से वही चीज़ हो गई ना, ये एक्स्ट्रा पैसा लेते हैं और ये एक्स्ट्रा पैसा खुद मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं और उसका पच्चीस परसेंट हमें दे देते हैं, वही चीज़ हो गई। और ये भी कोई फिक्स्ड थोड़ी है, कल को मार्केट अगर नीचे चली गई तो ये फिक्स नहीं है वन पॉइंट टू टू करोड़ आपको मिलेगा, तो ये ऊपर नीचे भी हो सकता है। तो वही चीज़ है कि एक्स्ट्रा चीज़ें हमें किसी भी फालतू झमेले में नहीं पड़ना। हाँ ये ले सकते हो अगले वाला इंक्रीजिंग प्रीमियम वाला, मान के चलो इसका कुछ भी नहीं है, ये बोलता है कि आज वही चीज़ है, उनतीस साल है, मैं कहता हूँ कि पैंसठ साल तक मैंने लिया, ठीक है जी, आज एक करोड़ का प्लान लिया, ये छत्तीस साल तक मेरे को हर महीने तेरह सौ बत्तीस रुपये लेने हैं, ठीक है। अब ये मैंने कंपनी चेंज कर दिया तभी यहाँ प्रीमियम थोड़ा बढ़ गया, ठीक है जी, तेरह सौ बत्तीस रुपये मेरे को देने हैं, अब हर महीने देने, हर महीने, हर महीने, हर महीने देने हैं। लेकिन मैं चाहता हूँ कि यार एक करोड़ का जो कवर है ना वो कम है, धीरे धीरे बढ़ना चाहिए। तो यहाँ पे साफ लिखा हुआ है कि दस परसेंट आपका कवर हर साल बढ़ जाएगा। जैसे आज एक करोड़ का है तो उनतीस साल का कोई व्यक्ति है तो जब वो तीस का होएगा तो उसका जो कवर है वो one point one zero C R का हो जाएगा, यानी एक करोड़ दस लाख का हो जाएगा। ऐसे ही अगले साल फिर दस परसेंट से बढ़ जाएगा। तो ऐसे ना टोटल पाँच सालों तक आपका प्रीमियम दस दस परसेंट से बढ़ता रहेगा और पाँचवें साल के बाद आपका प्रीमियम एक करोड़ से बढ़ के एक पॉइंट सात करोड़ का हो जाएगा। तो ठीक है, कई बार लोगों को लगता है कि यार देखो होता क्या है ना कि कोई उनतीस साल का है, ठीक है जी, इसने कवर लिया है पैंसठ साल की उम्र तक के लिए। अब आज मान के चलो कि बीस साल के बाद, जैसे उनतीस, उनतालीस, जब ये उनचास साल का होगा तो कई बार मन में आता है कि यार आज तो एक करोड़ लगता है कि एक करोड़ है, लेकिन बीस साल के बाद एक करोड़ की क्या वैल्यू बचेगी, आज के दस लाख के बराबर बचेगी। तो उस टाइम पे एक करोड़ परिवार को मिलेगा भी तो भी कुछ होने वाला नहीं है। तो लोग सोचते हैं कि इंक्रीजिंग प्रीमियम ले लेते हैं कि आज मेरी सैलरी कम है बट धीरे धीरे बढ़ेगी तो मेरा प्रीमियम भी बढ़ता रहेगा और धीरे धीरे मैं किश्ती जो है, किश्तें जो है उसे भी मैं मैनेज कर लूंगा। तो वही चीज़ है, ये बोलता है कि फिर अगर आप इसे चूज करते हो तो बस आपका प्रीमियम पहले तेरह सौ बत्तीस रुपये था और अब आपको पंद्रह सौ अट्ठासी रुपये देना है, बस इतना ही फर्क आएगा, बट ये वाले फीचर को आप ले सकते हो, ठीक है जी। एक आ गया, ये बहुत शानदार है। आज उनतीस साल है तो कंपनी कहती है कि यार आप सौ साल के जब हो जाओगे तब तक के लिए कवर लो। अरे भाई मैं क्यों कवर लूं, एक बात बताओ, अगर मान के चलो मैं पैंसठ साल के लिए कवर लेता हूं तो मेरा प्रीमियम बन रहा था सिर्फ ग्यारह सौ इक्यासी रुपये, ठीक है ना, मान के चलो कोई पैंसठ साल के लिए लेता है तो इसको सिर्फ ग्यारह सौ इक्यासी देने थे। लेकिन नई कंपनी कहती है कि यार मरना तो सबने है, पूरा एक करोड़ लेके ही मरो, तो वो कहता है सौ सालों के लिए आप ले लो। सौ सालों के लिए अगर मैं लेता हूँ तो सत्ताईस सौ अट्ठासी रुपये प्रीमियम बनता है, ठीक है। तो फालतू मैं हर महीने कितना दे रहा हूँ, सोलह सौ पाँच रुपये। वही चीज़ आ जाती है कि भाई ये वाला जो टाइम फ्रेम है ना, यहाँ तक तो आप सिक्योर्ड हो ही हो, यहाँ तक तो आप ग्यारह सौ इक्यासी रुपये भी दे रहे हो तब भी सिक्योर्ड हो।
आप हर शुरू से ही सोलह सौ पाँच रुपये एक्स्ट्रा देने शुरू हो जाओगे यहीं से, इस चक्कर में कि सौ साल तक का मेरे को कवरेज है। मैं कहता हूँ आप पैंसठ साल तक का ही कवरेज लो, ये प्रीमियम हर साल भरो, लेकिन आप ये सोचो कि अगर आप सौ साल के लिए लेते तो आपको पूरा पैसा भरना पड़ता है सत्ताईस सौ अठासी। हम एक काम करेंगे, ग्यारह सौ अठासी, ये ग्यारह सौ इक्यासी रुपये ही भरेंगे। ये जो एक्स्ट्रा सोलह सौ पाँच रुपये है ये हम म्यूचुअल फंड में डालेंगे। कब तक के लिए डालेंगे? छत्तीस सालों के लिए, इस पॉइंट तक डालेंगे। इस पॉइंट पे ही मेरा जो पैसा है वो एक करोड़ सत्रह लाख रुपये हो जाएगा। कोई दिक्कत नहीं है भाई, मैं यहाँ जिंदा हूँ तब भी मेरे पास एक करोड़ सत्रह लाख रुपए हैं, मैं क्या करूँगा मर के? मान के चलो अगर मैं यहाँ पे अठानवे पे भी कोई मरता तब उसे एक करोड़ ही मिलता ना, एक करोड़ ही मिलता। मेरे को यहीं पे ही एक करोड़ मिल चुका है। अगर मैंने ये जो ऊपर का जो एक्स्ट्रा पैसा था ये अगर मैं म्यूचुअल फंड में डाल दूंगा तो क्या जरूरत है सौ सौ सालों के लिए लेने के लिए? सिर्फ तब तक लो जब तक आपको लगता है कि आपके परिवार के आपके ऊपर डिपेंडेंसी आपके परिवार की है, ठीक है जी। ऐसे ही अब ये एक चीज़ ये बहुत इंटरेस्टिंग है, इसके ऊपर अब हर किसी की अलग सोच है। कई लोग बोलते हैं कि जैसे यहाँ पे ले लेते हैं, ये उनतीस साल उम्र है, ठीक है जी, और पैंसठ साल के लिए ही कवरेज लिया। कई लोग बोलते हैं कि भाई मैं तो हर महीने भरूंगा, हर महीने भरूंगा, हर महीने भरूंगा। ये मान के चलो एच डी एफ सी का एग्जांपल है ना, तेरह सौ बत्तीस रुपये मैं हर महीने भरूंगा। देखो सबसे अच्छा तो यही है, क्योंकि मान के चलो कि कोई आप कहते हो कि मैं वन गो में ही सारा प्रीमियम भर देता हूँ कि वन गो में कितना बनेगा, दो लाख चौंसठ हज़ार रुपये। आप कहते हो कि दो लाख चौंसठ हज़ार रुपये पकड़, मैं पैंसठ साल के लिए सिक्योर्ड हो गया। एक तो ये ऑप्शन है। मान के चलो एक व्यक्ति कहता है कि भाई ये पकड़ तेरह सौ बत्तीस रुपये मैं हर महीने ही तेरे को देता रहूँगा। अब किसी ने यहाँ पे एक तो इसने लिया, एक इसने लिया, मान लो दस दिन के बाद ये दोनों ही टपक गए, ठीक है जी, तो इसको भी एक करोड़ मिलेगा, इसको भी एक करोड़ मिलेगा। अब वही बात आ गई कि इसने दो लाख चौंसठ हज़ार रुपये दिए तब भी एक करोड़ मिला, इसने तेरह सौ बत्तीस दिए तब भी एक करोड़ ही मिलेगा। दूसरी चीज़, अब ये तेरह सौ बत्तीस जो दे रहा है ये चालीस साल के बाद, मान के चलो चालीस साल हो गए, तब तेरह सौ बत्तीस रुपये की क्या वैल्यू रहेगी? कुछ भी नहीं रहेगी। तो काफ़ी लोग यही कहेंगे कि हर महीने देना चाहिए आपको, है ना, तो वो सस्ता पड़ता है। इन्फ्लेशन को देखो तो चालीस साल के बाद इसकी वैल्यू क्या रह जाएगी। लेकिन एक चीज़ होती है, ये ना हर किसी की अपनी चॉइस है। अब कोई कहता है कि मैं पाँच साल में ही ख़त्म कर दूंगा, तो हर साल अगर एक बार भरूंगा तो साठ हज़ार कुछ रुपये भरने पड़ेंगे। ये अब आपकी चॉइस है। देखो एक होता है कि मंथली भरूं, हर महीने दिमाग में रहेगा कि हाँ देने हैं, कटे के नहीं कटे, कटे के नहीं कटे। और एक कई लोग कहते हैं यार पकड़ दो लाख चौंसठ हज़ार रुपये मेरे, मैं हो गया एक साल, एक करोड़ रुपए के लिए सिक्योर पैंसठ सालों के लिए, और झिक झिक खत्म हो गई कि भाई पैसा गया, कोई दिक्कत नहीं है, मैं यहाँ से शांत हो गया, मेरा परिवार सुरक्षित हो गया। तो ये आपकी चॉइस है। हाँ अच्छा ज़रूर रहता है मंथली वाला। अब मंथली वाला भी अगर आप लेते हो ना कि भाई मैं तो मंथली भरूंगा, ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसकी जो किश्त लगवाओगे ना वो ईयरली लगवा लेना कि साल में एक बार कटे, क्योंकि देखो हर महीने कटेगी, कभी कटनी रह गई, पता लगे कि ग्रेस पीरियड भी खत्म हो गया, उस दौरान अगर आपको कुछ हो गया तो कुछ नहीं परिवार को मिलेगा। तो अगर मंथली वाला भी लेना चाहते हो ना तो आप ये ज़रूर कोशिश करना कि इसकी या तो क्वार्टरली किश्त लगवा लेना, या फिर हाफ ईयरली लगवा लेना, या फिर ईयरली लगवा लेना। ऐसा मत करना कि यार हर महीने ही भर रहे हो, तो वो चीज़ थोड़ी सी वो हो जाती है। बाकी आपकी चॉइस है, इसमें फ़ायदा घाटा मत देखो, ठीक है जी। तो बस ये सारी की सारी चीज़ें थी। एक राइडर्स का ऑप्शन अवेलेबल होता है कि एक्स्ट्रा अगर आप एक्सीडेंटल बेनिफिट, एक्सीडेंटल राइडर लेना चाहते हो या फिर डिसेबिलिटी राइडर लेना चाहते हो तो वो आपकी चॉइस होती है, ठीक है जी।
ग्रेस पीरियड पंद्रह दिन का मिलता है, ठीक है। और इसके बाद ये कुछ ऐसे कॉमन चीज़ें हैं कि आपका जो क्लेम है वो कई बार रिजेक्ट हो जाता है। क्या क्या कॉमन चीज़ें हैं, जैसे मान के चलो कि आ, कोई बंदा है वो लाइफ थ्रेटनिंग एक्टिविटीज़ कर रहा है, जैसे पैराग्लाइडिंग कर रहा है, इन केस अगर वो टपक गया पैराग्लाइडिंग करते टाइम तो इंश्योरेंस कंपनी कोई क्लेम आपको नहीं देने वाली है, परिवार को नहीं देने वाली। मैटरनिटी मैटरनिटी रिलेटेड डेथ, अगर मान के चलो मैटरनिटी के टाइम पे कोई कॉम्प्लिकेशन आ जाती है तो उस केस में भी फैमिली को कोई भी पैसा नहीं मिलता। ये कुछ कॉमन वो हैं, एक्सक्लूजन्स हैं, ठीक है। बाकी कंपनी टू कंपनी भी डिपेंड करता है। एक जो हमने बात की थी कि बेस्ट कंपनी कौन सी है, उसके अंदर ये भी हम कंसीडर कर सकते हैं कि जिसकी कम से कम टर्म्स एंड कंडीशंस हो वो भी बेस्ट है, ठीक है। ब्रांड वैल्यू तो मस्ट है ही है, पाँच छः ब्रांड वैल्यू के अंदर कंडीशंस भी जिसकी कम से कम हो वो सबसे शानदार है, ठीक है जी। अच्छा, अब मान के चलो कोई व्यक्ति है, Term plan ले रखा है, लेकिन वो किसी जंग जुंग में चला गया, वहाँ पे अगर वो ठीक है, तो फिर उसके बाद जो है कोई भी पैसा नहीं देगी कंपनी। नेचुरल डिजास्टर ये है, कुछ कंपनीज देती हैं इस पे कवर, कुछ कंपनीज नहीं देती हैं, ठीक है जी। अच्छा, अब मान के चलो <laughs> जिसको नॉमिनी बनाया है, मान लो एक हस्बैंड है, ये वाइफ है, हस्बैंड ने कवर लिया, नॉमिनी वाइफ को बना दिया, कल को वाइफ ही एक षड्यंत्र कॉन्स्पिरेसी प्लान कर लेती है हस्बैंड के खिलाफ और इसको ख़त्म कर देती है, तो इस केस में वाइफ को कोई नॉमि कोई भी पैसा नहीं मिलेगा अगर प्रूफ हो जाता है, ठीक है। अगर मर्डर कॉन्स्पिरेसी खुद ही नॉमिनी प्लान करता है तो कोई पैसा नहीं मिलेगा। अच्छा, अगर कोई भी इनकरेक्ट इन्फॉर्मेशन आपने दी है, कुछ छुपाया है, तब भी कोई पैसा नहीं मिलेगा। एसटीडी यानी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज़, जैसे एड्स हो गया, ठीक है, ये आपके लाइफस्टाइल बिहेवियर के ऊपर डिपेंड करता है कि अब कोई व्यक्ति है इधर उधर इधर उधर कर रहा है, मुंह मार रहा है, तो फिर वही चीज़ है कि इसके ऊपर आपको अगर कल को निकलता है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ की वजह से किसी की डेथ हुई है तो कोई भी वो नहीं मिलता है, ठीक है जी। और एक मान के चलो कि क्लेम, जैसे कोई ख़त्म हो गया बंदा, ठीक है जी, अब इसका परिवार जो है वो छः महीने बाद आ रहा है कि ऐसे ऐसे क्लेम लेने के लिए, तो नहीं, जब कुछ भी हो गया तो इमीडिएट आपको क्लेम लगाना है कंपनी के पास, ताकि कंपनी इन्वेस्टिगेशन कर सके कि जो डेथ का रीज़न क्या है, ठीक है। तो ये कुछ एक पॉइंट्स थे जिस पे आपको ध्यान देना है। बाकी बेस्ट प्लान आपको पता ही है कैसे कंपेयर करना है। इवन पॉलिसी बाज़ार का जो लिंक है, ठीक है जी, वो भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ताकि आप आसानी से वहाँ पे जाके अपने लिए जो best Term plan है वो चूज़ कर सकें। तो अभी के लिए this is end of the video. Thanks for listening and thank you.